नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मुंबई के बांद्रा वर्ली सीलिंक के बारे में तो आपने सुना होगा, लेकिन आज हम आपको भारत का सबसे बड़ा पुल दिखाएंगे। आपको बता दें कि यह पुल बांद्रा वर्ली सीलिंक से भी बड़ा है। जी हां, हम बात कर रहे हैं अरुणाचल प्रदेश को assam से जोड़ने वाला सबसे बड़ा पुल, जिसे भूपेन हाजरिका सेतु भी कहा जाता है। आपको बता दें कि इस पुल का निर्माण 2011 में शुरू हुआ था और यह करीबन 9.15 किलोमीटर लंबा है। और आपको यह जानकर हैरानी होगी कि यह मुंबई के बांद्रा वर्ली सीलिंक से 3.55 किलोमीटर लंबा है। देश के सबसे लंबे पुल होने के साथ-साथ यह दो राज्यों को भी आपस में जोड़ता है। इसके अलावा इसका एक छोर अरुणाचल प्रदेश के ढोला गांव और दूसरा छोर असम के सादिया को जोड़ता है। आपको बता दें कि लोहित ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है जिसके ऊपर यह पुल बना हुआ है। यह पुल असम की राजधानी दिसपुर से 540 किलोमीटर और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर से 300 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इस पुल के चलते दोनों राज्यों के बीच की दूरी करीबन 165 किलोमीटर घट गई है। हम आशा करते हैं यह जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।